jharkhand में जमीन घोटाले की जांच कर रही ईडी jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ करना चाहती है और हेमंत सोरेन ईडी के दफ्तर जाना नहीं चाहते। इसी के खिलाफ हेमंत सोरेन पहले सुप्रीम कोर्ट पहुंचे और फिर हाई कोर्ट। जानकारी मिली है कि अब 6 अक्टूबर यानी कल इस मामले में झारखंड हाई कोर्ट में सुनवाई हो सकती है, जिसकी सुनवाई चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा की खंडपीठ करेगी। ऐसे में यह कल तय हो सकता है कि जमीन घोटाले में ईडी के समक्ष पूछताछ के लिए हेमंत सोरेन पेश होंगे या फिर उन्हें कोर्ट से राहत दी जाएगी। जाहिर है कि हेमंत सोरेन ने याचिका में कोर्ट से गुहार लगाई है कि पीएमएलए यानी prevention of money laundering act 2002 के धारा 50 और धारा तिरसठ की वैधता में सवालिया निशान है। याचिका में कहा गया है कि जांच एजेंसी को धारा 50 के अंतर्गत बयान दर्ज कराने या पूछताछ के दौरान ही किसी को गिरफ्तार कर लेने का अधिकार है, इसलिए समन जारी करने के बाद गिरफ्तारी का डर बना रहता है। ऐसे में यह कैसे तय होगा कि ईडी सिर्फ पूछताछ के लिए बुला रही है, इसलिए इस ईडी को धाराओं के तहत मिली शक्तियों को फिर से देखा जाए। जाहिर है कि जमीन घोटाला मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पांचवी बार समन जारी कर 4 अक्टूबर 2023 को पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन वे नहीं पहुंचे। उन्होंने पलामू में आयोजित कार्यक्रम में शिरकत की, जिसके बाद सीएम हेमंत सोरेन की ओर से ईडी को पत्र भेजा गया है। इस पत्र में उन्होंने लिखा है कि वे कानून का पालन करने वाले हैं। ऐसे में हाईकोर्ट में उन्होंने याचिका दायर की है। पत्र में उन्होंने अदालत का फैसला आने तक किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं करने की अपेक्षा की है। इधर सीएम के ईडी कार्यालय नहीं पहुंचने के बाद ईडी की ओर से अभी तक कोई कदम नहीं उठाया गया है। ईडी फिर से नोटिस करेगी या अदालत के फैसले का इंतजार करेगी, उसका अगला कदम क्या होगा यह देखने वाली बात होगी। इसी बीच गोड्डा के सांसद निशिकांत दुबे का एक ट्वीट लोगों के जुबान पर है। इस ट्वीट में एक बार फिर उन्होंने किसी के नाम का जिक्र नहीं किया है, लेकिन इस ट्वीट में साफ इशारा हो रहा है। किसकी तरफ हो रहा है वो आप खुद समझ जाएंगे। हम आपको ट्वीट पढ़कर सुना देते हैं। सदा सुनते सुनते खबर लेते लेते पता पाते पाते बहुत देर कर दी, बहुत देर से दर पे आंखें लगी थी, हुजूर आते आते बहुत देर कर दी।
हेमंत सोरेन जी कहते थे हम तो शिबू सोरेन के बेटा है, डरते नहीं है जेल जाने से। उनके लोग कहते थे हेमंत है तो हिम्मत है। ईडी वालों ने पांच बार नोटिस दिया तो कभी सुप्रीम कोर्ट भागता है, कभी हाई कोर्ट भागता है, और आज तो ईडी के डर से ही कहा बोले आ गए थे पलामू। हमने कहा कि भैया कब तक दौड़ोगे, कहां तक दौड़ोगे? जब हम इस प्रदेश के मुख्यमंत्री थे हरिद्वार में अच्छे जेल हम बना दिए। हेमंत जी आपको जाना तो वहीं पड़ेगा, आपको कोई बचा नहीं। फाइल को अपने पास रखे हुए हैं, उसको परमिशन नहीं देते हैं फाइल करने के लिए, यानी उन लोगों को बचाने का काम करते हैं। और क्यों नहीं बचाएंगे? क्योंकि उनको पता है कि उनके ऊपर एफआईआर करेंगे तो उन लोगों से पूछताछ होगी तो हेमंत सोरेन का नाम लोग ले लेंगे। और हेमंत सोरेन ने कितना लूटा है वो किसी से छुपा हुआ नहीं है।